आज पूरा देश जिस बात का इंखजार कर रहा था लोग सभाज चुनाओ जो लोगतंत्र का महाँ परव होता है इस लोग सभाज चुनाओ के दौरान जिस तरह से तीन-तीन बार के प्रचंड वहुमस से चुने हुए मुख्यमंत्री को लोग सभाज चुनाओ में प्रचार से केंद्र की भारतिय जनता पार्टी की मोदी सरकार ने बंचित किया था आज सरोच चन्याले ने इस देश से मुहबबत करने वाले, संबिधान से मुहबबत करने वाले, लोगतंत्र से मुहबबत करने वाले की दिलों में एक उमीद की किरण जगाई है हम पूरी दिल्ली के लोगों की तरफ से देश के संबंधान प्रेमियों की तरफ से पूरी पार्टी की तरफ से सरोच नियाले का धन्यवाद करना चाहते हैं कि उन्हों ने इस तानासाही के अंधकार युग में दिल्ली के मुख्यमंतरी अरविंद केजरिवाल को अंतरिम बेल दे करके एक उजाले की रोसनी जलाई है आज पूरी दिल्ली ही नहीं पूरा देश खुस है इस बास से प्रफुलित है कि इन विप्रीद परिस्थितियों में भी भारत के अंदर हमारे सोतंतरता संग्राम से नानियों के कुर्बानी के दम पर जो संविधान मिला लोकतंतर के जो अलग-अस्तंब बने आज भी इस ताना साही के अंदकार युग में भी अपनी भूमिका को निभाए हैं इसके लिए तहदिल से बहुत-बहुत सुक्रिया ये सत्य की जीत हुई है क्योंकि जिस तरह से बिना किसी सबूत के बिना किसी F.I.R. के जिस तरह से अचानक उठा करके मुख्यमंत्री ज जेल में डाला गया आज सुप्रिम कोर्ट के अंतरिम बिल मिलने से एक बात साबित हुई है कि आज सत्य की जीत हुई है और लोगों में एक उम्मीद की किरण बधी है मैं पूरे दिल्ली के लोगों से देश के लोगों से एक ही बात कहना चाता हूँ कि जो इस देश के अंदर हम सबने मिल करके लोगतांत्रिक तरीके से समवैधानिक तरीके से ओट की ताकत से इस देश से तानासाही को खत्म करने का, संबिधान को बचाने का, लोकतंत्र को बचाने का जो अभियान चलाया है अर्विंद केजरिवाल जी के बाहर आने से ये और मजबूत होगा पूरा देश मिल करके इस लड़ाई को लड़ेगा और इस देश के अंदर लोकतंत्र को और संबिधान को बचा करके इस देश को और मजबूत करेगा तो मैं पुना सभी लोगों को बधाई भी देना चाहता हूँ और खास तोर से सुप्रीम कोर्ट का धन्यवाद करना चाहता हूँ मैं चाहूँगा कि आतिसी जी आज जो सुप्रीम कोर्ट का फैसला आया है इस फैसले से सिफ अरविंध केजरिवाल जी को अंतरिन जमानक नहीं मिली इस फैसले से सत्य की विजय हुई है इस फैसले से लोगतंत्र की विजय हुई है इस फैसले से देश के सम्विधान की विजय हुई है हमारे देश के इतिहास में जब जब सम्विधान खत्रे में आया है जब जब लोगतंत्र खत्रे में आया है तो हमारे देश में सुप्रीम कोट सामने आया है और लोगतंत्र की रक्षा करने में सुप्रीम कोट ने बहुत बड़ी हुमिका निभाई आज भी अर्विंद केजरिवाल जी को अंतरिम जमानत दे कर अर्विंद केजरिवाल जी को चुनाव में प्रचार में आने के लिए ज इस फैसले से लोगतंत्र की रक्षा होगी क्योंकि इस देश में लोगतंत्र हमारे देश का सब सबसे बड़ा सिभ्धान है लोगतंत्र में चुनाव free and fair elections हमारे सम्विधान की नीव है कि हर व्यक्ति को बराबरी का अभिकार है चुने आज इस देश में एक ताना शाही की सरकार है एक सरकार जो विपक्ष को खतम करने की कोशिश कर रही है एक सरकार जो लोगतंत्र को खतम करने की कोशिश कर रही है और एक सरकार जो आज देश के सम्मिधान को खतम करने की कोशिश कर रही है लेकिन इस ताना शाही का अंत होगा और 2024 के ही इस चुनाव में होगा और मैं एक बार फिर सुप्रीम कोर्ट का भन्यवाद करना चाहती हूँ सामने आकर लोगतंत्र को बचाने के लिए और मैं इस देश के लोगों से अपील करना चाहती हूँ कि इस देश को अपने लोगतंत्र को और अपने सम्मिधान को बचाने के लिए ये आखरी मौका है इसलिए हम सब की जिम्मेदारी है कि हम सब को मिलकर अपनी वोट की ताकत से इस ताना शाही को फ़रम करना है धन्यवाद ये पीमेले जैसे मामले में जिसमें केंद्र की पूरी सरकार उनकी पूरी आटिलरी पूरी मशीनरी एक मुख्यमंत्री को जेल में रखना चाहा रही थी और ऐसे मामलों में जहां पे महीनों महीनों बिना सबूतों के लोगों को जेल में रखा गया उनकी इंटरिम बेल चालिस दिन में होना मुझे लगता है कि कोई चमतकार से बड़ा ही कुछ है और ये सुप्रीम कोट के माध्यम से मेरा मानना है उपर वाले का इक इशारा है उपर इश्वर का इशारा है कि जो भारत में चल रहा है उसमें बदलाव आना जरूरी है और मेरा मन कहता है कि ये अपने भट अरविंद के जीवाल जी के लिए बजरंग बली हनुमान जी का आशिरवाद है कि एक चमतकार की तरह आज वो जेल से बाहर आएंगे और मुझे लगता है कि इसका बड़ा मकसद है ये कोई साधारन बात नहीं है ये बहुत अवसाधारन बात है जो हो रही है और एक बड़े मकसद के लिए कि अर्विंद केजरिवाल जी जेल से बाहर आ रहे है और आपको कुछ दिनों के अंदर दिखेगा कि देश के अंदर अब बड़े बदलाव इनकी रिहाई के साथ दिखने लगिए बहुत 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 दंगवाद आपको करी है ये जेशा सौरभभाय ने मुझ से पहले बटाया जेसा आधेशी जी ने मुझ से पहले बटाया जेसा खोपाल सर्ने मुझ से पहले बटाया औहुत ही इसका मकसद ही सिरफ बयानबादी के आधार पर, भाजपायों की बयानबादी के आधार पर, अर्विंद केज रिवाल जी को जेल में डालके रखना था, लोग सफाचनाव से बाहर रखना था. ये लास्ट मौका है, तु सेव दिमोकरसी, अडी कॉल अपॉन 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 दिमोकरसी को आप फेल करें और लगातार दिमुदेश में इंडिया में दिमोकरसी बनी रहे, इसका पूरा प्रयास करें. तु सब्सक्राइब का इंतजार देश के करोडो लोगों को था, ना केवल हम आदमी पार्टी के लापो करोडो कारे करता, लेकिन देश का जनजन जिस पल के लिए इंतजार कर रहा था कि का अर्विन केज्रिवाल जी, जिन्होंने इस देश को एक इमांदार राजमीती खड़ा करके दिखाया है, वो जेल से कवरिया होंगे, वो पल आज आज आ गया है, इसमें केवल सत्यमेब जैते सबसे सटीक बैठता है. हम शुरुआत से कहा रहे थे कि आप जूट के कितने बड़े पुलिंदे खड़े करकर के, करकर के, दो साल से जूट पे जूट, जूट पे जूट, आप एक केस खड़ा कर रहे हो. देश के रितिहास में ऐसा कभी नहीं हुआ, इतना बड़ा राजनेतिक शडियंत्र, एक नई पार्टी, जिसको भाजपा खुद कहती है, सोपारी जितनी पार्टी, लेकिन देश की सभी संस्ताइं, CBI, ED, IT, सब कुछ आम आगमी पार्टी के पीछे आपने छोड़ दिया. और ये भी देखने को पहली बार मिला देश में, कि चुनाओ घोशित होने के बार एक नैशनल पार्टी के मुख्या को, कन्वीनर को आपने कैसे जेल के अंदर डाल दाला, और भाजपा लगातार कहती है कि नहीं जी, कानून विवस्ता पर विश्वास रखिये, तो आज, जो हम पहले से कहते आ रहे हैं कि हमें देश की कानून विवस्ता पर पूरा विश्वास है, और आज जो फैसला सुप्रीम कोर्ट ने दिया है, वो बहुत बड़ा एतेहासिक फैसला है, ये संकेत है कि कही न कहीं देश के लोग तंतर के साथ खिलवाड हो रहा है, और अब जितना समय ये 2024 के चुनाव में रह गये हैं, मुझे लगता है सही माइने में आज से 2024 का लोग सभा चुनाव शुरू होगा, और देश की जनता, जहां हम आत्मी पाटी भी नहीं खड़ी रह रही है, लेकिन इंडिया गड़बंदन का प्रत्याशी खड़ा हो रहा है, लिए, लिए! कहीं सुना है रीटेल की दुकान पर हो सेल का दाव? जी हाँ, नव्या लेकर आया है डिजाइनर सूद्स, कुर्तीज और फाब्रिक्स सबसे सस्ता, सबसे अच्छा डिफेंस रोट, ममूर, पठान कोट कॉंटाक्ट 96141 96141